Hello friends, welcome to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि बच्चों की bottle को स्टरलाइज़ क्यों करना चाहिए और क्या सही तरीका है बच्चों की bottle को स्टरलाइज़ करने का। एक डेमो दूंगी कि बच्चों की bottle को आप कैसे स्टरलाइज़ कर सकते हैं और इसके लिए मैं यूज़ करूँगी luvlap का स्टीम sterilizer. तो इसमें इस वीडियो में सब तरीके से आपको किस तरीके से bottle को स्टरलाइज़ करना है आपको करके दिखाऊंगी। और फ्रेंड, एक गुड न्यूज़ भी है आपके लिए कि ये जो वीडियो है इसमें मैं गिव अवे भी कर रही हूँ। तो क्या उसकी कंडीशंस होंगी इसके बारे में मैं आपको वीडियो के बीच में बताऊंगी और जो उसका सही आंसर देंगे उसका लकी ड्रॉ करके जो भी विनर होंगे उनको ये स्टीम sterilizer जो है गिव अवे में मिलेगा। तो फ्रेंड्स, अगर मैं ये बात करूं कि बच्चों की बॉटल्स जो हैं उनको स्टरलाइज़ क्यों करना चाहिए, तो देखिए क्या होता है कि बच्चों का जो इम्यून सिस्टम है वो काफ़ी वीक होता है और उनको जो है इन्फेक्शन बहुत जल्दी लग जाते हैं, चाहे कोई भी वायरस से इन्फेक्शन हो, बैक्टीरिया से हो, पैरासाइट से हो या फंगस से हो। और जब भी इन्फेक्शन बच्चे को लग जाता है तो इससे क्या होता है, इससे बच्चे जो है बीमार पड़ जाते हैं। तो देखिए ये जो बैक्टीरिया आता है ये किस तरीके से आ सकता है, जैसे कि मान लीजिए आपके जो टैप वाटर है उससे वो बैक्टीरिया आ सकता है, या फिर आपने जो बच्चे की bottle है उसमें थोड़ा बहुत मिल्क रह गया है उसकी वजह से बैक्टीरिया जो है ग्रो कर सकता है, या फिर आपने जो है हाथ अच्छे से क्लीन नहीं किया है और आपने बच्चे की bottle को जो है टच किया, तो इन सब चीज़ों से जो है बैक्टीरिया ग्रो कर जाता है। तो देखिए अगर आप अपने बच्चे की bottle जो है अच्छे से क्लीन करना चाहते हैं और उनको जो है इस तरह के इन्फेक्शन से बचाना चाहते हैं तो उसका एक ऑप्शन होता है बॉटल्स को स्टरलाइज़ करना। ये जो है काफ़ी अच्छा तरीका होता है बच्चे की bottle को साफ़ करने का। bottle अच्छे से साफ़ हो जाती है और अच्छे से क्लीन हो जाती है और जो नॉर्मल रूटीन होता है bottle साफ़ करने का उससे जो है बेहतर रिजल्ट देता है, क्योंकि इसमें एक एश्योरेंस मिलती है आपको कि जो bottle है वो अच्छे से क्लीन हो गई है और किसी भी तरह के जर्म्स जो हैं उस पर नहीं हैं। तो देखिए जैसे मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि मैं जो है डेमो दे के दिखाऊंगी और जो sterilizer का मैं डेमो देने वाली हूँ वो है luvlap का स्टीम sterilizer. देखिए मैंने जो है sterilizer जो यूज़ करना स्टार्ट किया था वो तब जब पीहू जो है सिक्स मंथ्स की हो चुकी थी और मेरी मैटरनिटी लीव जो है ख़त्म हो गई थी। तो मैंने सेवन मंथ से जब ज्वाइन किया ऑफिस को तो उस टाइम पे मुझे बॉटल्स की ज़रूरत पड़ी, उससे पहले मुझे कोई ज़रूरत नहीं पड़ती थी पीहू के लिए बॉटल्स की। तो वो bottle जो है कैसे क्लीन की जाए जिससे जो है बहुत ईजी Method हो और बहुत आराम से जो है bottle क्लीन हो जाए और एक एश्योरेंस भी मिले कि हाँ bottle अच्छे से क्लीन हो गई है, तो तब मैंने जो है sterilizer ये वाला यूज़ करना स्टार्ट किया था। और टचवुड मुझे कोई दिक्कत नहीं आई ऐसे, अभी तक जो है पीहू bottle से ही दूध पीती है, तो उसमें उसकी bottle को जो है क्लीन मैं इसी तरीके से करती हूँ और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ही ईजी लगता है मुझे इससे। तो देखिए अगर मैं बात करूँ ये luvlap के स्टीम sterilizer की, तो देखिए ये जो है 99.9% जर्म्स को किल कर देता है। साथ ही साथ ये जो प्रोडक्ट है ये बीपीए फ्री है, केमिकल फ्री है, फूड ग्रेड है और ये काफ़ी स्पेशियस है। मतलब इसमें जो है आप एक साथ छः बॉटल्स को स्टरलाइज़ करते हो, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है, क्योंकि बार बार bottle को स्टरलाइज़ करना जो है बहुत मुश्किल हो जाता है और आप जानते हैं कि बच्चे के लिए एक दिन में कम से कम तीन या चार बार तो bottle यूज़ करनी पड़ती है, तो आप एक साथ जो है छः बॉटल्स को स्टरलाइज़ कर सकते हो।
तो और अगर इसकी फ़ीचर्स की बात करें sterilizer की, तो देखिए ये जो sterilizer है ये ट्रांसपेरेंट होता है, आप बॉटल्स रख के आसानी से आपको दिख जाती हैं बॉटल्स। साथ ही इसका जो स्टरलाइजेशन पीरियड है वो काफ़ी कम है, यानी एट मिनट्स, यानी आठ मिनट में जो आपकी बॉटल्स हैं वो अच्छे से स्टरलाइज हो जाती हैं। और साथ ही साथ ये ऑटोमेटिक बटन है, ये अपने आप जो है ऑटो शट डाउन हो जाता है जब ये स्टरलाइज हो जाएगी तो। और अगर आप इस लिड की जो ये जो ढक्कन है इसको आप बंद रखें तो तीन घंटे तक ये जो बॉटल्स हैं उनको स्टरलाइज रखता है। तो अगर आप भी ये प्रोडक्ट जो है देखना चाहते हैं, ये वाला स्टीम sterilizer, तो आप अमेज़न पे या फिर luvlap की जो साइट है उस पर जाकर ये प्रोडक्ट देख सकते हैं और ख़रीद सकते हैं। उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी, आप वहाँ जाकर वो लिंक देख सकते हैं। तो देखिए इसके पार्ट्स क्या क्या हैं, आपको क्या क्या मिलता है इसमें। तो एक ये इसकी बॉडी है, यहाँ पर जो है ये पानी फिल करते हैं। ये इसके अलावा ये एक जगह है बॉटल के रैक की, और साथ ही ये जो एक ट्रे है ये बॉटल, ये ऊपर आप इसमें जो है बॉटल के जो कैप है या फिर निपल्स वगैरह रख सकते हो। साथ ही साथ इसमें जो है एक टोंग भी आता है, जिसमें अगर बॉटल जो है गर्म होती है या फिर कोई भी पार्ट गर्म है तो आप आराम से उठा के जो है उसको निकाल सकते हो। तो देखिए अब गिव अवे के सवाल की बात करते हैं। तो सवाल ये है कि ये जो sterilizer है luvlap का sterilizer, ये बॉटल स्टरलाइज़ करने के लिए कितना टाइम लेता है, यानी कितने मिनट में जो है बॉटल स्टरलाइज़ कर देता है, ये पहला सवाल है। और जो दूसरी चीज़ है जो कि आपको अपने इस जवाब के साथ कमेंट बॉक्स में लिखनी है, वो मैं वीडियो के एंड में बताऊंगी। तो फ्रेंड्स डेमो के लिए, sterilizer के डेमो के लिए मैंने जो है यहाँ पे सिक्स अलग अलग जो साइज़ की बॉटल ली हैं, ताकि आपको पता लग पाए कि sterilizer में जो है अलग अलग साइज़ की बॉटल भी आप यूज़ कर सकते हो, जो भी आपके पास साइज़ अवेलेबल है। और साथ ही मैं आपको बोलना चाहूँगी कि जो बॉटल है स्टरलाइज़ करने से पहले आपको जो है अच्छे से इसको जो है वॉश कर लेना है, हर पार्ट को आपको अच्छे से वॉश कर लेना है। किसी भी लिक्विड क्लींजर से, जो बच्चों के लिक्विड क्लींजर आते हैं वो आप यूज़ कीजिए, और उससे वॉश करने के बाद sterilizer में आपको स्टरलाइज़ करना है। अब देखते हैं कि बॉटल स्टरलाइज़ कैसे करनी है। तो देखिए स्टरलाइज़ करने का जो प्रोसेस है बहुत ही आसान है, तो आपको बताती हूँ। सबसे पहले जो sterilizer है इसका ये वाला पार्ट आपको हटा लेना है, और ये जो हिस्सा है इसमें हम जो है 90 एम एल जो है वाटर पानी डालेंगे। तो इसके लिए मैंने क्या किया है, ये नाइन्टी एम एल मैंने बॉटल से ही देखकर और इसमें मैं ये पानी डाल रही हूँ। तो मैंने इसमें जो है नाइन्टी एम एल पानी डाल लिया है। अब इसमें जो है मैं sterilizer का ये वाला पार्ट लगा रही हूँ, ये वाला हिस्सा भी जो है ये रैक, इसको हम हटा सकते हैं अभी। ये वाला जो एरिया है इस पर अब हम बॉटल्स रखेंगे। तो ये बॉटल को मैंने खोल लिया है और ये वाला जो पार्ट है ये वाला, इसको मैं यहाँ रख रही हूँ।
तो देखिए छः बॉटल जो हैं इसमें आ गई हैं और हमने जो है छः बॉटल बहुत ही अलग अलग साइज़ की और बहुत ईजिली जो है इसमें आ गई हैं। साथ ही अभी जो बॉटल रैक है ये मैंने इसके ऊपर रख दिया है और ये जो इसकी कैप्स और ये वाला जो पार्ट है ये आप इसके ऊपर ऐसे रख सकते हो ताकि ये वाले पार्ट भी जो है स्टरलाइज हो जाएं। आप इसको चाहें तो खोल के भी रख सकते हो, आपके अकॉर्डिंग आप जैसे चाहते हैं आप वैसे रख सकते हैं। ऐसे तो आपको ऐसे रख लेना है। उसके बाद आपको ये जो पार्ट है ये जो है इसके ऊपर लगा लेना है। ये हो गया। इसके बाद आपको क्या करना है, ये देखिए सामने बटन है, इसको आपको ऑन कर लेना है। तो आठ मिनट बाद ये जो है अपने आप ही जो है ये बंद हो जाएगा और इससे आपको पता लग जाएगा कि आपकी बॉटल जो है स्टरलाइज हो गई है। ये ट्रांसपेरेंट बॉडी है, इससे आप देख सकते हो कि जो अच्छे से भाप ये वेपर्स उठेंगे और ये bottle जो है अच्छे से क्लीन हो रही है। तो देखिए दे, देख सकते हैं कि वेपर्स बन रही हैं, स्टरलाइज होना जो है शुरू हो गया है। तब तक मैं गिव अवे के बारे में बात करती हूँ। गिव अवे के लिए मैंने आपको पहला क्वेश्चन पूछ ही लिया था कि ये जो luvlap का sterilizer है, स्टरलाइज करने के लिए कितना टाइम लेता है, ये हमारा जो है सवाल है। जब आप इसका जवाब देंगे तो साथ ही साथ आपको ये भी लिखना है कि आपका नाम क्या है, यानी कि बहुत ही आसान है, अपना नाम और इस क्वेश्चन का जवाब आपको लिखना है। तो फ्रेंड्स देखिए ऑटो शट ऑफ हो गया है इस टाइम पे। तुम यहाँ से जो है इसको ऐसे खोल सकते हैं। आप देख सकते हो कितने वेपर्स, कितने भाप जो है इस टाइम पे उठ रही है और बहुत गर्म हो रहा है। तो इसके लिए टोंग अब काम में आएगा। तो आपको जैसे भी निकालना हो आप जो है इसको बहुत इजीली ऐसे पकड़ के जो है रख सकते हैं। और इसको जब आप खोल लें तो अपने बॉटल्स को जो है अच्छे से पानी निकाल कर आप बंद करके रख सकते हैं और जब यूज़ करना हो कर सकते हैं। और जब तक ये लिड बंद रहेगा तो उसके बाद तक जो है तीन घंटे तक ये बॉटल्स जो है स्टरलाइज रहती हैं। तो फ्रेंड्स यही था हमारा आज का वीडियो जिसमें आपको बताया कि बच्चों की बॉटल्स को स्टरलाइज़ करना क्यों ज़रूरी है, क्या सही तरीका है स्टरलाइज़ करने का। तो डेमो भी मैंने आपको दिया और मैंने आपको बताया कि किस तरीके से जो है स्टरलाइज़ कर सकते हैं, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। साथ ही फ्रेंड्स अगर हम बात करें गिव अवे की, तो गिव अवे जो है आप इसमें ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिएगा। जो पहले हंड्रेड कमेंट्स होंगे उनमें से ही लकी जो ड्रॉ में विनर्स होंगे उनको जो है ये गिव अवे में sterilizer मिलने वाला है, तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और जो विनर्स होंगे उनका पता लगेगा आपको मेरे Instagram पेज पर, या फिर आ, मैं जो है रिप्लाई भी कर दूंगी उन विनर्स को जिन्होंने कमेंट किया होगा मेरे यूट्यूब पे। तो इस तरीके से आप जो है पता कर सकते हैं कि विनर कौन है। तो फ्रेंड्स यही था हमारा आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। Thank you.